नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका StudyIQ में। आज हम लोग बात करने वाले हैं obscenity के बारे में। हाल ही में खबर आई है कि मिलिंद सोमन जो एक्टर है, मॉडल है, उनके खिलाफ एक एफआईआर दर्ज की गई है obscenity को लेकर। गोवा में उन्होंने एक नेकेड रन किया था जिसकी उन्होंने फोटो पोस्ट की थी ट्विटर के ऊपर, जिसकी वजह से उनके ऊपर यह चार्ज लगा था। तो हम इस डिस्कशन में देखेंगे दो टॉपिक। पहले टॉपिक में तो हम बात करेंगे इक्वालिटी की, जेंडर इक्वालिटी की, क्योंकि ऐसा एक और इंसिडेंट भी हुआ था पूनम पांडे के साथ। पूनम पांडे को अरेस्ट कर दिया गया था, उन्होंने एक वीडियो पोस्ट किया था गोवा में। She was alleged that she was shooting porn on the beach, तो उनको इमीडिएटली अरेस्ट कर दिया गया था। मिलिंद सोमन को अरेस्ट नहीं किया, उनको चार्ज किया था। तो इसके ऊपर एक वाद विवाद छिड़ गया था कि जेंडर इक्वालिटी है या नहीं। इसके बाद दूसरे पार्ट ऑफ डिस्कशन में हम बात करेंगे obscenity laws के बारे में। इंडिया में क्या है obscenity laws, किस तरह से इंडिया के laws, rules and regulation stop करते हैं obscenity को। तो चलिए डिस्कशन शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले मैं हूं आपका दोस्त राहुल साईगांवकर। अगर आप मुझे फॉलो करना चाहते हैं, you can follow me on the ID Rahul Sai triple two. मेरा इंस्टाग्राम का आईडी यही है। अगर आप मुझसे कनेक्ट करना चाहते हैं, अगर आपको कोई सवाल है, डाउट है, तो you can directly message me here, I will try to clear your doubts. साथ ही साथ StudyIQ आपके लिए एक खुशखबरी लाया है। We are running Diwali sale, flat 50% off है UPSC Civil Services Examination की कोर्सेज के ऊपर। For more information download the app. तो जैसे कि मैंने आपको खबर बताई, a case has been registered against actor cum model cum fitness promoter Milind Soman under section, इस सेक्शन के बारे में हम लोग डिटेल में बात करेंगे, section 294 of the Indian Penal Code और section 67 of the IT Act, Information and Technology Act. ये क्यों हुआ था? क्योंकि उन्होंने अपने ट्विटर पे कुछ इस तरह की इमेज पोस्ट की थी, हैप्पी बर्थडे टू मी करके एक नेकेड रन किया था गोवा में। इस इमेज को पोस्ट करने के बाद इनके ऊपर चार्जेस लगाए गए। लेकिन इससे पहले पूनम पांडे जो एक एक्ट्रेस है इंडिया में, उन्होंने भी कुछ इसी तरह का एक वीडियो पोस्ट किया था गोवा से, उनको इमीडिएटली अरेस्ट कर लिया गया था। See, you can see the news, Poonam Pandey arrested for obscenity in Goa. लेकिन मिलिंद सोमन ने ये इमेज पोस्ट करने के बाद ऑलमोस्ट 24 आवर्स तक कोई एक्शन नहीं ली गई थी। तो इसके ऊपर ट्विटर में एक वाद विवाद छिड़ गया था। लोगों ने सवाल पूछे कि क्यों पूनम पांडे को अरेस्ट कर लिया गया, क्यों मिलिंद सोमन को नहीं किया गया। तो हैशटैग्स चलने लगे, hash male chauvinism, hashtag gender equality, hash how is this fair, कि एक फीमेल को अरेस्ट कर लिया गया लेकिन एक मेल जो नूड दौड़ रहे हैं बीच पे उनको अरेस्ट नहीं किया गया। तो इसके बाद गोवा पुलिस ने मिलिंद सोमन को भी चार्ज किया। तो ये तो पहले पार्ट का डिस्कशन था जेंडर इक्वालिटी के ऊपर। हम लोग और कॉम्प्रिहेंसिव बात करने वाले हैं obscenity laws को लेकर। लेकिन उससे पहले अगर मैं मिलिंद सोमन की बात करूं, ये पहली बार नहीं है कि मिलिंद सोमन इस तरह की nudity के लिए चर्चा में आए हैं। ये पहले भी हो चुका है, this is not the first time. In fact बहुत दिनों पहले, बहुत सालों पहले मिलिंद सोमन ने एक नूड फोटो शूट किया था जिसका केस 14 साल तक चला। 14 साल बाद ही वाज एक्विटेड। ऐसे बहुत सारी पिक्चर्स हैं, uh, with respect to nudity. Milind Soman is very open about that. तो this is not the first time. और अगर मैं obscenity के बारे में बात करूं, ऑब्सीन लॉ के बारे में बात करूं इंडिया में, सबसे पहले हमें समझना चाहिए कि obscenity का मतलब क्या है। Obscenity जो वर्ड है वो लैटिन वर्ड ऑब्सेना से आता है। ऑब्सेन मतलब स्ट्रॉन्ग मॉरल रिपग्नेंस, मतलब एक नैतिक, नैतिक रूप से हम उस चीज को पसंद नहीं करते हैं। अगर हम लोग डिक्शनरी मीनिंग उसका देखें तो something which is offensive to chastity, something which is offensive to modesty, या फिर आप कुछ इस तरह का एक्सप्रेशन कर रहे हैं जो इनडिसेंट है, जो बहुत ज्यादा एक्सपोज करता है, जो इम्प्योर है, या फिर आप ऑब्सीन लैंग्वेज इस्तेमाल कर रहे हैं, और या फिर लूड चीजें हैं, those are called obscene things और obscenity. और अगर मैं इंडियन लॉज के बारे में बात करूं तो हमें एक बैकग्राउंड के बारे में बात करना बहुत जरूरी है, क्योंकि इसके ऊपर बहुत सारे केसेस आए हैं। सबसे इंपॉर्टेंट केस है Aveek Sarkar versus state of West Bengal 1994 का केस था। मैंने यहाँ पे एक पिक्चर आपके लिए दर्शाया है, इस केस से रिलेटेड ये पिक्चर है। स्पोर्ट्स वर्ल्ड करके एक मैगजीन है पब्लिश्ड फ्रॉम वेस्ट बंगाल, जिन्होंने एक बोरिस बेकर की ये फोटो पोस्ट की थी। बोरिस बेकर एक टेनिस प्लेयर थे, उन्होंने अपनी वाइफ के साथ इस तरह की एक फोटो पोस्ट की थी जिसको पब्लिश किया था वेस्ट बंगाल के एक मैगजीन ने। तो इनके ऊपर केस फाइल किया गया था कि दे आर प्रमोटिंग obscenity, और इस पर्टिकुलर केस में सुप्रीम कोर्ट ने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट जजमेंट दिया था जहां पे उन्होंने कहा था कि obscenity को डिटरमाइन करने के लिए कि कोई चीज ऑब्सीन है या नहीं, कोई चीज लूड है या नहीं, उस चीज के लिए हमें कम्युनिटी स्टैंडर्ड्स टेस्ट यूज करना पड़ेगा, ना कि हिकलिन टेस्ट। तो चलिए बात करते हैं एग्जैक्टली हिकलिन टेस्ट है क्या। अगर मैं बेंचमार्क्स की बात करूं, ये लीगल जूरिस्प्रूडेंस में बात की जाती है हिकलिन टेस्ट और कम्युनिटी स्टैंडर्ड टेस्ट में। हिकलिन टेस्ट बहुत ही पुराना केस है, एक 1868 का ब्रिटिश लॉ का, रेजिना वर्सेस हिकलिन, जहां पे हिकलिन टेस्ट प्रोक्लेम किया गया था। हिकलिन टेस्ट क्या करता है? हिकलिन टेस्ट बहुत ज्यादा लिबरल है। हिकलिन टेस्ट ये कहता है कि अगर कोई आर्ट है, कोई आर्टिस्टिक एक्सप्रेशन है, उस आर्ट को अलग रखिएगा और obscenity को अलग रखिएगा। मतलब अगर हम लोग किसी चीज को देख रहे हैं तो focus should be more on art. तो हिकलिन टेस्ट में क्या होता है कि preponderance is on art rather than obscenity. Obscenity secondary मानी जाती है, आर्ट को बड़ा माना जाता है। लेकिन अविक सरकार केस में सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ये हिकलिन टेस्ट हम नहीं लगा सकते हैं, Hicklin test will not be applicable as a principle for determining obscenity. वहां पे कम्युनिटी स्टैंडर्ड टेस्ट लगे। ये तो नाम से ही पता चल रहा है, कम्युनिटी स्टैंडर्ड मतलब कोई चीज ऑब्सीन है अगर वो कम्युनिटी के स्टैंडर्ड्स, कम्युनिटी के रूल्स, जो नैतिक रूल्स रेगुलेशन है हमारे, उसके ऑपोजिट में कुछ कर रहा है या फिर उस, उसके ऑपोजिट में जा रहा है, देन दैट इज ऑब्सीन। तो इंडिया में हम लोग फॉलो करते हैं कम्युनिटी स्टैंडर्ड टेस्ट। तो ये तो हो गई बेस ऑफ द लॉ। अगर हम लोग लॉ के बारे में बात करें, इंडिया में anti obscenity laws बहुत कॉम्प्रिहेंसिव है। इंडियन पिनल कोड जो है हमारा 1860 में जो कोडिफाई हुआ था, उसके तहत तीन सेक्शन है, सेक्शन 292, 293 एंड 294, जिसके तहत 294 के तहत मिलिंद सोमन को चार्ज किया गया। 292 और 293 पब्लिकेशन से जुड़े हुए हैं कि वो अगर आप कोई obscene material, obscene pamphlet, obscene book publish करें तो उसके तहत एडवर्टाइजमेंट भी हो, उसके तहत आपको चार्ज किया जा सकता है। 294 ऑब्सीन सॉन्ग और ऑब्सीन एक्ट्स के लिए है। It prohibits obscene acts and obscene songs. मतलब if you perform any obscene act in the public, अगर कोई आप गंदा गाना गाइए, अगर आप कुछ रिसाइट कर रहे हैं, कुछ अटर कर रहे हैं गंदी चीजें, दोज बिकम ऑब्सीन। और यहां पे आपको 3 महीने की सजा या फिर फाइन लग सकता है या फिर दोनों भी हो सकते हैं अंडर सेक्शन 294। और अगर आपको याद होगा कुछ साल पहले एक ऑल इंडिया बकचोद का रोस्ट हुआ था अर्जुन कपूर और रणवीर सिंह का, जहां पे बहुत सारे सेलिब्रिटीज ने, अ, भाग लिया था। यहां पे भी obscenity चार्ज की गई थी under section 294 on these actors, if you remember. तो इंडियन पीनल कोड के अलावा हमारे पास एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट एक्ट है, Indecent Representation of Women Act 1986, which again prohibits obscenity. और this prohibits obscenity specifically with respect to women. मतलब अगर आप वुमेन को इनडिसेंटली रिप्रेजेंट कर रहे हैं, वुमेन के किसी बॉडी पार्ट को इनडिसेंटली रिप्रेजेंट कर रहे हैं जिससे कि वो डिरोगेटरी हो रहा है महिलाओं के खिलाफ, तो आपको चार्ज किया जाएगा इनडिसेंट रिप्रेजेंटेशन एक्ट। और अगर आप इसके अंदर कॉन्विक्ट हो गए तो पहले ऑफेंस के लिए आपको 2 साल तक की सजा और 2000 रुपए तक का फाइन लगेगा। और अगर आपने रिपीट ऑफेंस किया तो उसके ऊपर आपको 5 साल तक की सजा और 10,000 से 1 लाख तक का जुर्माना लग सकता है। इसके अलावा इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट है, आईटी एक्ट 2000, जिसको अमेंड कर दिया गया था 2008 में, उसके सेक्शन 67 ए के तहत अगर आप कोई भी सेक्सुअल कंटेंट पब्लिश करेंगे तो आपके ऊपर चार्ज किया जाएगा अंडर आईटी एक्ट। यहां पे आपको फर्स्ट ऑफेंस में 5 साल तक की सजा या फिर 10 लाख का जुर्माना लग सकता है। अगर आप रिपीट ऑफेंडर हो तो वहां पे आपको 7 इयर्स की सजा और 10 लाख रुपए का जुर्माना लग सकता है। इसमें एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सेक्शन है सेक्शन 67 बी। अभी मिलिंद सोमन को सेक्शन 67 ए के तहत चार्ज किया गया है। Section 67 B specifically child pornography को स्टॉप करता है। अगर आप चाइल्ड पोर्नोग्राफी को प्रमोट कर रहे हो एटसेट्रा तो आपको फिर से इस तरह की सजा मिल सकती है अगर आप कॉन्विक्ट हो जाओगे। तो इन सारे एक्ट के अलावा हमारे पास एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट एक्ट है, young persons harmful publication act. ये एक्ट जो obscenity प्रमोट करते हैं या फिर obscenity को बढ़ावा दे रहे हैं उनके खिलाफ है। यहां पे अगर कोई इंसान जो बता रहा है कि आपको हार्मफुल पब्लिकेशन या फिर गंदी चीजें कहां पे मिल सकती हैं ये सब भी बता रहा है या फिर उसको एक्सपैंड करने में मदद कर रहा है, तो इसके तहत उनको कॉन्विक्ट किया जा सकता है, जहां पे 6 महीने की सजा या फिर फाइन या फिर दोनों भी लग सकते हैं। इसके अलावा एक फाइनल लॉ है हमारे पास, वो है नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन, मतलब ह्यूमन राइट्स एक्ट है इंडिया का, जहां पे एनएचआरसी और एसएचआरसी बनाने का पावर्स है। इनफैक्ट एनएसआर, एनएचआरसी और SHRC, the state human rights commission, उनके पास कंप्लीट पावर है for protecting dignity of women. उसके सेक्शन टू डी के तहत if anybody violates any human rights relating to life, liberty, equality and dignity, तो उनके खिलाफ एनएचआरसी एक्शन ले सकता है, सुओ मोटो एक्शन ले सकता है, या फिर वो डायरेक्ट भी कर सकते हैं स्टेट को यानी सरकार को कि वो एक्शन ले उन लोगों के खिलाफ जिन्होंने कुछ क्राइम किया है। तो ये सब प्रोविजंस हैं हमारे इंडिया में obscenity को लेकर। अभी देखते हैं आने वाले समय में क्या होगा पूनम पांडे के खिलाफ, क्या होगा मिलिंद सोमन के खिलाफ। Obscenity laws have been in news for very long time, क्योंकि बहुत से राइटर्स के ऊपर भी obscenity केसेस आ चुके हैं। एक प्रोमिनेंट एग्जांपल है पेरुमाल मुर्गन, जिनकी मातृभगन के ऊपर भी obscenity का चार्ज लगा था। राइटर्स हो गए, आपके आर्टिस्ट हो गए, आपके फोटोग्राफर्स हो गए, all these people have been charged one time और the other under obscenity laws. जहां पे इंडिया में हिकलिन टेस्ट नहीं, आपको याद रखना है कि इंडिया में कम्युनिटी स्टैंडर्ड टेस्ट अप्लाई होता है। अगर आप कम्युनिटी स्टैंडर्ड्स, जो कम्युनिटी के हमारे नैतिक रूल्स है, उसके खिलाफ अगर आप कुछ पब्लिश कर रहे हो, अगर आप कुछ स्प्रेड कर रहे हो, तो you can be charged under obscenity laws in India. That is it from my side on this part of discussion. Thank you very much. जय हिंद।